हाँ तो प्रिय बंधु देखिए, अब आप लोग को ये बता दूं मेटलर्जी के ये लेक्चर नंबर सिक्स है और इसमें केवल दो प्रश्न है, तीन प्रश्न छोटी छोटी है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में अवश्य ही पूछता है। अब कहिए कि सर वो क्या चीज़ है, तो पहले तो मैं बताऊंगा निस्तापन क्या है, calcination, what is calcination, निस्तापन क्या है। उसके बाद भर्जन या जारण, Roasting क्या है, ठीक है। और उसके बाद आप लोग का एक और टॉपिक, इसमें डिफरेंस बताएंगे यानी अंतर, ठीक है। ये किसी भी बोर्ड की बात करता हूँ, ये हमेशा मैट्रिक का हो या इंटर का हो, एग्जाम में ये दो नंबर में प्रश्न अवश्य ही पूछता रहता है, या दोनों डेफिनेशन आ जाएगा तो ढाई ढाई पाँच नंबर कंफर्म हो जाती है, ठीक है। अगर अंतर आया तो कंफर्म ही दो नंबर में होता है, ठीक है। तो मैं इसको कंप्लीट कराता हूँ। पहले क्या चीज़, क्वेश्चन क्या है, ये बात ध्यान रखना, पहले स्क्रीन पर रख देता हूँ, ठीक है। पहली बात निस्तापन, क्वेश्चन निस्तापन, इंग्लिश calcination क्या है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये है वर्जन, या इसी को बोलते हो जारण, Roasting, Roasting क्या है। और फिर दोनों में डिफरेंस यानी कि दोनों में अंतर बताएंगे, क्लियर। और एक और क्वेश्चन बताएंगे इसमें आप लोग को ये भी जान लेंगे आप लोग क्या चीज कि प्रगलन, प्रगलन Smelting, ये भी बताएंगे Smelting, ये सब प्रश्न आए हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले होता क्या चीज, निस्तापन क्या होता है ये जान लीजिए। इसमें पहले क्या होगा, सारी प्रक्रियाओं द्वारा, भौतिक विधियों द्वारा अयस्क को सांद्रण कर लोगे और सांद्रण करके इसे क्या किया जाता है, निस्तापन में पहले वायु को हटा देना होगा, वायु के अनुपस्थिति कर लेना होगा, तब सांद्रित अयस्कों को तुम उच्च तापमान पर गर्म करोगे। तो गर्म करोगे तो क्या होगा प्रिय बंधु बता, तो इसमें गर्म करोगे तो अयस्क में जो अशुद्धि के रूप में जल के मॉलिक्यूल that means की हाइड्रेट, कार्बोनेट जो रहते हैं वो हीट होकर गर्म होकर क्या होते हैं, यानी वो कार्बोनेट जैसे अयस्क, हाइड्रेट जैसे अयस्क यानी अपने ही ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं और यही प्रक्रिया जो कहलाती है निस्तापन कहलाता है। यानी डेफिनेशन कहता है कि वैसी प्रक्रिया जिसमें सांद्रित अयस्कों को उसके गलनांक से नीचे के ताप, गलनांक मतलब पिघलना नहीं चाहिए, गलना नहीं चाहिए, ठीक है, उसके गलनांक से नीचे के ताप पर वायु के अनुपस्थिति में कस कर गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप हाइड्रेट एवं कार्बोनेट जैसे अयस्क अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं, जिसे निस्तापन कहते हैं। ठीक है, एक बात यह भी बताना चाहूंगा, निस्तापन के क्रिया में या तो वेपोराइजेशन द्वारा जल निकलेगा, अगर गैस की बात करेगा तो इसमें CO2 gas निकलता है, क्योंकि कार्बोनेट जैसे अयस्क ही ऑक्साइड में परिवर्तित होते हैं। ठीक है, जैसे एग्जांपल लेता हूं, देखिए जैसे कैल्शियम कार्बोनेट की बात करते हो, जब इसको निस्तापन कराते हो वायु के अनुपस्थिति में निस्तापन की क्रिया कराओगे, that mean symbol of heat होता है, तो ये टूटेगा कैल्शियम ऑक्साइड में और CO2 gas. देखो गैस क्या दिया, कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर हो गया। हाइड्रेट की बात करते हैं, जैसे A L two O three dot two H two O की बात करता हूं, इसको भी निस्तापन कराओगे, देखो जल, हाइड्रेट का मतलब जल होता है, इसमें भी निस्तापन प्रिय बंधु कराते हो तो इसमें A L two O three आ जाएगा और प्लस टू एच टू ओ बाहर वेपर के रूप में निकल जाएगा। मीन कहने का मतलब ये हुआ आपका कि इसमें ऑक्साइड प्राप्त किया जाता है, कार्बोनेट जैसे और हाइड्रेट जैसे अयस्क होंगे उनको ऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं। बस थोड़ी सी परिवर्तन करना है, इसमें वायु की अनुपस्थिति, इसमें वायु की उपस्थिति कर लिया जाएगा। ये कार्बोनेट और हाइड्रेट जैसे अयस्क के लागू होता तो ये केवल सल्फाइड अयस्क के लिए लागू होता है, सल्फाइड जिसमें सल्फर हो। क्लियर। तो कहता है वैसी प्रक्रिया जिसमें सांद्रित अयस्कों को उनके उसके गलनांक से नीचे के ताप पर वायु के उपस्थिति में कसकर गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप सल्फाइड अयस्क अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं और SO2 gas मुक्त कर देते हैं। ये जो कहलाता है निस्तापन, ये क्या कहलाता है, वर्जन या जारण कहलाता है। फिर से एक बार सुन लीजिए, यानी वैसी प्रक्रिया जिसमें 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 सल्फाइड सांद्रित अयस्कों को वायु उसके गलनांक से नीचे के ताप पर वायु के उपस्थिति में कसकर गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप सल्फाइड अयस्क अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। ये कह, क्या कहलाते हैं? यही कहलाते हैं आपका वर्जन या जारण कहलाते हैं। क्लियर हो गया। जैसे कि बात करते हैं जिंक सल्फाइड को मैंने लिया, वायु के उपस्थिति that means oxygen को, और इसको जारण की क्रिया कराए, याद रखना वर्जन की क्रिया कराए सिंबल ऑफ हीट, तो क्या होगा? जिंक ऑक्साइड प्राप्त होगा और SO2 gas मुक्त होगा। देखो तीन है ना, इसको दो चार कर लो और दो से गुणा कर लो, दो से गुणा कर लो, कि गड़बड़ नहीं ना है कहीं, देख लिया जाए बढ़िया से भाई। तो ऐसा करता हूं कि कहीं गड़बड़ लग रहा है, दो से गुणा तो करना ही पड़ेगा मेरे को, तो गुणा करना पड़ेगा। तो अब कितना हो गया, जिंक दो गो हो गया, जिंक दो गो हो गया, ऑक्सीजन दो गो, सल्फर यहाँ दो गो, सल्फर दो से गुणा करो चार गो। देखो ऑक्सीजन दो दूना के चार हुआ प्रिय बंधु, तो चार गो यहाँ देखो दो गो कितना हुआ छह गो, तीन से गुणा करोगे तो याद कर लेना तेईस बाईस अगर याद कर लेते हो, देखो इसमें दो इसमें तीन तो तेईस याद करो, तेईस से गुणा करना, इसमें एक दो, दो से तीन से, इसमें देखो दो लगा है गुणा में, इसमें दो लगा है तो कितना बाईस याद कर लेना होगा। क्लियर हो गया। अब देखो यह डिफरेंस के में क्या होगा, मैंने बोला कि ये जो होता है निस्तापन की क्रिया क्या होती है, वायु के अनुपस्थिति में होती है। ये क्या होता है, वायु के जारण की क्रिया वायु के उपस्थिति में होता है। ये क्या करता है, CO2 gas मुक्त करता है। ये क्या करता है, SO2 gas मुक्त करता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बताओ, समझ में आया होगा ये बातें। तो चलते हैं बातें करते हैं, आप लोगों को लिखवाता हूं फटाफट, ठीक है। चलिए तो ऐसा करता हूं कि मैं डेफिनेशन में पहले सबसे पहले उसको लिखवाता हूं, तब उसके बाद आप लोग को मैं अंतर लिखवा दूंगा। क्लियर। चलिए मिटाता हूं, ओके। चलिए डेफिनेशन आप लोग देख लिए, उसका उत्तर मैं देना प्रारंभ करता हूं। पहले निस्तापन का उत्तर दूंगा, तब वर्जन या जारण का दूंगा। क्लियर। चलिए लिखता हूं, क्या होगा लिखिए, उत्तर क्या है भाई, वैसी प्रक्रिया जिसमें सांद्रित अयस्कों सांद्रित अयस्कों को उसके गलनांक उसके गलनांक से उसके गलनांक से नीचे के ताप पर वायु के अनुपस्थिति, वायु के अनुपस्थिति में कसकर गर्म किया जाता है, जिसके फल, जिसके फलस्वरूप, जिसके फलस्वरूप कार्बोनेट, कार्बोनेट एवं हाइड्रेट जैसे अयस्क, अयस्क अपने, अयस्क अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं, कॉमा निस्तापन कहलाता है। जैसे, जैसे देखिए सी ए सी ओ थ्री एक क्या है, कार्बोनेट अयस्क है। जब इसे क्या करते हो, वायु के अनुपस्थिति में निस्तापन या निस्तापित करते हो, कैल्सिनेट करते हो, हीट करते हो, तो ये अपने ऑक्साइड में टूट जाएगा, सी ओ टू मुक्त कर देगा। दूसरी कंडीशन ये, अगर ये देखो हाइड्रेट है, हाइड्रेट का मतलब वैसे अयस्क जिसमें जल की मात्रा हो, अगर इसको तुम हीट करते हो, निस्तापन करते हो, निस्तापन की क्रिया निस्तापित करते हो, तो इसे क्या करेगा, ये निकल जाएगा एल्यूमिना के रूप में, और क्या करेगा बताओ, जल को क्या करेगा, बाहर कर देगा। क्लियर हो गया। तो अब जल देख लो, कै गो जल है, दो गो, तो दो से गुणा कर लो। क्लियर हो गया एग्जाम्पल, कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। अब इसे स्क्रीनशॉट लो, मिटाएं और अगला लिखना प्रारंभ करूं भाई, ठीक है। तो देखिए मिटाता हूं, मिटाएं, कोई दिक्कत किसी को तो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलते हैं, चलिए अब आप लोगों को मैं लिखवाता हूं यहाँ।
वर्जन या जारण जिसको बोलते हो, वर्जन या जारण, इंग्लिश दिखा दिया हूं, क्या है या क्या समझते हैं, उदाहरण सहित लिखना, यही कहेगा ना, उदाहरण मांगेगा, ठीक है ना, उदाहरण सहित लिखें। ओके, चलिए उत्तर देता हूं। सांद्रित सल्फाइड अयस्कों को उसके गलनांक से पर वायु के उपस्थिति में गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप सल्फाइड अयस्क अयस्क सल्फाइड अयस्क एक काम करता हूँ, दिखाता हूँ एक आध दो सल्फाइड अयस्क, जैसे जेड एन एस हो गया, पी बी एस हो गया, C U F E, C U F E S two हो गया, ठीक है। सल्फाइड अयस्क अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, कॉमा वर्जन या जारण कहलाता है। जैसे देखिए, जैसे में मैंने जिंक सल्फाइड को लिया, वायु की उपस्थिति का मीन होता है, वायु की उपस्थिति का मीन ऑक्सीजन मैंने लिया, ठीक है, और वर्जन कराया नहीं, वर्जन की क्रिया कराया। क्या कराया प्रिय बंधु? वर्जन, वर्जन की क्रिया, वर्जन का मतलब भूंजना होता है, ठीक है, कराया तो क्या हुआ, ये जिंक इसके ऑक्सीजन को लिया और बदल गया जिंक ऑक्साइड में, और पक्का ही एसओ जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा तो SO2 बनाएगा, यानी सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड में। रह गई बात अब ये कि ऑक्सीजन दो है, सल्फर यहाँ एक सल्फर लेकिन यहाँ तीन, तो पहले ऐसा करता हूँ मैं दो से गुणा करता हूँ। जिंक कितना हो गया दो, क्योंकि मुझे चेंज कर किसी भी कंडीशन में मेरे को सम में ले जाना था, ठीक है, तो जिंक दो तो दो हो गया, सल्फर कितना हो गया दो, चलो मैं दो से गुणा किया। अब बताओ ऑक्सीजन दो दूना के चार और दो छः, कितना करो तीन से, यानी तरीका क्या हुआ, देखो इसमें दो से इसमें तीन से, तो याद कर लो तेईस, इधर देखो दो और दो, यानी ये दो पार्ट में है, तो यहाँ दो और यहाँ दो से ट्रिक याद कर ले बाईस, यानी तेईस बाईस से गुणा करना है, ठीक है, तेईस बाईस से, बाएं वाला का बाएं में, दाएं वाला का दाएं में, बाएं वाला को बाएं में, दाएं वाला को दाएं में गुणा करना है। क्लियर है? देखो ये सल्फाइड अयस्क था, क्या था? सल्फाइड था, सल्फाइड अयस्क है, अयस्क है जो कहाँ चेंज हो गया? ऑक्साइड में चेंज हो गया। ओके, कोई दिक्कत? स्क्रीनशॉट लो प्रिय बंधु, ताकि मैं आप लोगों को अंतर लिखवा सकूं। ले लिए होंगे, ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ले लिए स्क्रीनशॉट। चलिए मिटाता हूं, ठीक है, अब अंतर लिखवाते हैं फटाफट, ठीक है, देखिएगा। तो देखेंगे अब अंतर डिफरेंस हम लोग लिखेंगे, क्या चीज? अंतर, थोड़ा सा इधर ले लेता हूं, अंतर, एक तरफ निस्तापन रहेगा और एक तरफ रहेगा वर्जन या जारण। चलो लिख देते हैं जारण या वर्जन, ठीक है, कोई दिक्कत किसी को तो नहीं होनी चाहिए। पहला पहला तो वही चीज लिखना चाहिए, परिभाषा, ठीक है, परिभाषा लिख ही देता हूं, चलो आप लोग भी ऐसे, ठीक है, तो डायरेक्ट मैं लिखना चाहूंगा वही चीज, क्या चीज कि वैसी प्रक्रिया, सारा चीज लिख देता हूं, वैसी प्रक्रिया जिसमें क्वेश्चन कैसे आएगा? क्वेश्चन आएगा निस्तापन एवं जारण में अंतर स्पष्ट करें। क्लियर है ना? क्या कहेगा क्वेश्चन? निस्तापन एवं जारण में अंतर स्पष्ट करें। क्लियर ना? क्वेश्चन ऐसे लिख कर आप लोग लिखना, जिसमें सांद्रित सांद्रित अयस्कों को उसके गलनांक से नीचे के ताप पर वायु के अनुपस्थिति में अनुपस्थिति में कसकर गर्म किया गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप जिसके फलस्वरूप ऑक्साइड प्राप्त ऑक्साइड प्राप्त हो जाता है। और इसमें लिखेंगे, ठीक है, एग्जाम्पल देना होगा, दे देना सी ए सी ओ थ्री को निस्तापन करे, ठीक है, तो दिया क्या, C A O plus C O two, यहाँ ऑक्साइड मिल गई ना, यही ऑक्साइड थी, ऑक्साइड। ओके, चलिए इधर लिखता हूँ नंबर एक, सामने सामने अंक देना, ठीक है ना। अब किसका उसका वैसी प्रक्रिया जिसमें सांद्रित सल्फाइड अयस्कों को उसके उसके गलनांक से गलनांक से नीचे के गर्म करके ताप पर गर्म, ताप पर कस के गर्म किया जाता है, जिसके फलस्वरूप ऑक्साइड प्राप्त हो जाता है। ऑक्साइड, ठीक है। नंबर दो, नंबर दो में प्रिय बंधु ध्यान रखना होगा। नंबर दो में हम लोग लिखेंगे इस क्रिया में CO2 gas मुक्त होता है। यहाँ लिखेंगे इस क्रिया में SO2 gas मुक्त होता है, ठीक है। अगला कंडीशन नंबर तीन, नंबर तीन देखेंगे आप लोग, है, लिखेंगे क्या चीज़ कि निस्तापन की क्रिया, निस्तापन की क्रिया वायु के अनुपस्थिति, अनुपस्थिति में संपन्न होता है। और यहाँ लिखेंगे कि जारण की क्रिया वायु की उपस्थिति में संपन्न होता है। लास्ट पॉइंट, यह क्रिया कार्बोनेट एवं हाइड्रेट जैसे अयस्कों, अयस्कों को ऑक्साइड में परिवर्तित करता है। यहाँ लिखेंगे चौथे नंबर, क्या लिखे, यह क्रिया केवल सल्फाइड अयस्क को सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में करता है। कंप्लीट क्वेश्चन कर दिया प्रिय बंधु, ठीक है। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना, ठीक है। इसका डेफिनेशन, ये अंतर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए है। और ये मिटाता हूँ और अगली क्वेश्चन इस लेक्चर वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, मिटाता हूँ। चलिए लास्ट क्वेश्चन ये है, कार्बन अपचयन प्रक्रम, कार्बन अपचयन प्रक्रम या इसी को कहते हो प्रगलन क्या है, ठीक है। क्वेश्चन यही है, तो ये इसका उत्तर आपका ये रहा। कहता है कि वैसी प्रक्रिया जिसमें जिसमें सांद्रित धातु के ऑक्साइड ऑक्साइड में उचित अवकारक मिश्रित कर मिश्रित कर मिश्रण को उच्च ताप पर गर्म करके गर्म करके धातु प्राप्त कर लिया जाता है, कॉमा कार्बन अपचयन प्रक्रम या या प्रगलन प्रगलन Smelting कहलाता है। जैसे जैसे देखिए जिंक ऑक्साइड, जैसे जिंक ऑक्साइड में उचित अवकारक उचित अवकारक कोक, कोक का मतलब कार्बन होता है, ध्यान रखना, कोक, उचित अवकारक कोक मिश्रित कर मिश्रण को उच्च ताप पर उच्च ताप पर गर्म किया जाता है तो जिंक धातु जिंक धातु प्राप्त हो जाता है। जैसे जैसे देख लीजिए आप लोग आसानी से, Z N O, Z N O plus coke मिश्रित किया और मेरे को क्या करना है, प्रगलन कराना है। प्रगलन, प्रगलन नहीं, प्रगलन में हीट कराना है। प्रगलन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्रगलन मीन होता है हीट, यहाँ कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो प्रिय बंधु, जिंक धातु निकल गया अलग और कोक मीन कार्बन जब इससे अभिक्रिया करेगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड देगा। चलिए अब यहाँ मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि आप लोग का मैंने ये लेक्चर वीडियो कंप्लीट किया। अब इसके बाद आने वाले लेक्चर वीडियो में आप लोगों के मेटल के निष्कर्षण मिलेंगे, धातुओं के निष्कर्षण मिलेंगे। क्लियर है? छोटे-छोटे जितने भी पार्ट डेफिनेशन थे, मेन पूरे चैप्टर का निचोड़ डेफिनेशन सारा चीज़ मैंने लिखवा दिया। अब आएगा इसके बाद निष्कर्षण, और निष्कर्षण हम लोग पढ़ेंगे, वो थोड़ा लंबा वीडियो भी हो सकता है, 50 मिनट का, 40 मिनट का, उससे आप लोग टेंशन नहीं लेंगे क्योंकि समझ कर लिखना बहुत ज़रूरी है। ऐसे छपवाने के लिए तो मैं छपवा देता बहुत जल्दी ही फटाफट, लेकिन उसे करने से कोई लाभ नहीं होगा प्रिय बंधु, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, आप लोग ले लें स्क्रीनशॉट। और एक काम करेंगे, आप लोग नोट्स बनाते जाइएगा, याद करते जाइएगा, ताकि आप लोग को कोई कठिनाई ना हो, ठीक है। चलिए तब तक के लिए आप लोगों से अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।